आओ मेरे दोस्तों ए कहां लेकर आगयो यार जासर भाई इतने जंगन में जैद भाई यही तो वो पेड़ है बर्गत का जिससे मेरी पुरानी यादे जुड़ी है यादे? कैसी यादे? पुरानी यादे यहां मेरे पूरबा जाया करते थे और इस प्यर्ड से मुझे हिम्मत मिलती है इसलिए आज तुम लोगों को यहां लेकर आया तुम जहां कहीं भी हो अभी आकर उसे मिलो अरे चासर भाई मैं अभी आता हूँ अरे ये इतनी जल्दी में कहा गया कहा हो तुम और मुझे यहाँ पर क्यों गुलाया? बदला? कैसा बदला? मैं एक इच्छा धारी नागी रूँ दोसों साल पुरानी जासर के फूरवशों है मेरे पिता को मारा है अच्छा तो तुमको जासर को मारना है ठीक है तुम्हारा काम हो जाएगा लेकिन इसके पदले में मुझे क्या मिलेगा इस जैसे तुम्हे अजारों इनसान मिलेंगे बस तुम मेरी चासर से दोस्ती करवादागे ठीक है तुम्हारा काम हो जाएगा तो एक काम करते है अपने इंसानी बेस में आके चासर के पास दलते है चलो तुम्हे एक बात बताना तो भूल गई है क्या? तक तक जासर के गले पर चाहे ने, तक तक ना उसे चूब भी नहीं सकती। कैसी भी करके तुम्हे वो चाहे उसकी गले से उतरवानी हो। और बागी काम मुझ पे छोड़ दो। ठीक है। जैफ अभी तक नहीं आया। वो जैफ आतु भाई? स्वारी के सकती है। दोस्त नहीं है। क्रें शूर्णा सी में वृकल कोई बाति में इन से मिली है। सलो जासर भाई!!! लो निती पंडू भातने है। बढर भाऊब दोरे खोले हाने मैं किया बोलता है आउं बैक में पोठी आई गारा है चलिए आगे चलते हैं आचली चलिए पिर पिस पोटों में लड़की ही नहीं आई इसका मतलब हो कोई इंसान नहीं बलके इंसान के बेज में कोई और है बहुत देर हो गई जाओ अब तुम अपने काम को अंजाम दोल जासर की गले में से वह चै आप दो जब आई यहीं कोगी है ठीक है? अलीशा क्या काम था अरे अलीशा तो नहीं मुझे काम था जड़ा एक फोटो की जो मेरा लेकिन भाई यहाज चैन मिलेगी फोटो की चाने के लिए यह जैन बैसे मैं किसी को देता नहीं है पर तो मेरा दोस्त है तुझे देता है वेजो ने मेरे पिता को मारा था, अब मैं तुम्हें नी छोड़ूँगी, इसका मतलब जहद भी उससे मिला हुआ है, रखकर ये नकली चैन पहन लेता हूँ, अब तू मरे मेरे हातों से, तू मरी मेरे हातों से, तू मरी अरे यार इतने देर होगे, लोग कहा गए, आओ चलो घर चलते हैं, अरे वो लोग कहा गए, वो दोलो तो पहले ही चले गए, चलो, अच्छा चलो